Hello everyone, welcome to knowledge mall. तो आज की वीडियो में हम लोग लगाएंगे 50 क्वेश्चन का MCQ test Bihar Daroga SI PT के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। क्वेश्चन है पहला कि भारत में अधिकांश पेट्रोलियम पदार्थ किस युग की शैल संरचनाओं में पाया जाता है? आंसर है ऑप्शन बी, टर्शियरी युग की। भारत के अधिकांश पेट्रोलियम की उपस्थिति टर्शियरी युग की शैल संरचनाओं के अपनति तथा भ्रंश ट्रैप में पाई जाती है। 1938 में किसकी अध्यक्षता में राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना की गई थी? आंसर है ऑप्शन सी, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में। 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस ने जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना की थी। अगर आपको हमारे द्वारा तैयार किए गए Bihar Daroga SI PT के लिए प्रैक्टिस सेट चाहिए तो आपको उसके लिए 15 प्रैक्टिस सेट दिए जाएंगे मात्र एक सौ उनचास रुपये में। इसके साथ ही आपको ये सुविधा दी जा रही है कि जनवरी से लेकर के एग्ज़ाम होने तक, चूँकि आपका एग्ज़ाम का डेट अभी फ़िलहाल 17 दिसंबर को संभावित है, तो नवंबर, नवंबर तक के जितने भी करंट अफेयर्स होंगे जनवरी से नवंबर तक के, उन सारे करंट अफेयर्स की पीडीएफ मंथली आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी बिल्कुल फ्री में, जो भी इस प्रैक्टिस सेट को लेते हैं। प्रैक्टिस सेट आपको मिलेगा कैसे, तो उसके लिए आपको दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट करना है और पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेकर आपको दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करना है। आपको व्हाट्सएप नंबर पर पीडीएफ सेंड कर दी जाएगी। केरल में पाई जाने वाली मोनाजाइट रेत में कौन सा खनिज पाया जाता है? आंसर है ऑप्शन ए, थोरियम। केरल में मिलने वाली मोनाजाइट रेत में थोरियम पाया जाता है, जिसका उपयोग आणविक ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए न्यूक्लियर पावर में किया जाता है। किसका उपयोग करके मृदा की लवणता एवं क्षारीयता की समस्या का समाधान किया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी, जिप्सम का उपयोग करके। प्रायद्वीपीय भारत की नदियों की लंबाई को घटते क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। आंसर है इसका ऑप्शन बी, घटते क्रम में लिखना है, यानी कि सबसे पहले आपको जिसकी लंबाई सबसे ज़्यादा है उसे लिखना है, फिर उससे कम, फिर उससे कम। तो सबसे ज़्यादा जो लंबाई है वो गोदावरी की है। गोदावरी की लंबाई 1465 किलोमीटर है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है कृष्णा। कृष्णा नदी की लंबाई 1402 किलोमीटर है। तीसरे नंबर पर है नर्मदा। नर्मदा नदी की लंबाई 1312 किलोमीटर और कावेरी की नदी की लंबाई जो है ये 760 किलोमीटर है। अमरावती, भवानी, हेमावती तथा काबिनी किसकी सहायक नदियां हैं?
आंसर है ऑप्शन डी, कावेरी नदी की। निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राज्य चीन की सीमा को स्पर्श करते हैं? आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड ये सभी भारतीय राज्य चीन की सीमा को स्पर्श करते हैं। जम्मू और कश्मीर राज्य के पुनर्गठन के बाद चीन की जो सीमा है उसे स्पर्श करने वाले पांच भारतीय राज्य हैं। केंद्र शासित प्रदेश एक लद्दाख है और बाकी के चार याद रख लीजिए, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किन जगहों पर समानांतर सरकार की स्थापना की गई? आंसर है ऑप्शन बी, केवल एक, तीन और चार, यानी कि बलिया, मिदनापुर और सतारा में। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान संयुक्त प्रांत बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और महाराष्ट्र के अनेक भागों में ब्रिटिश शासन लुप्त हो गया। पूर्वी उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में, बांग्ला बंगाल के मिदनापुर जिले में, तामलुक और बंबई के सतारा जिले जैसे कुछ क्षेत्रों में क्रांतिकारियों ने समानांतर सरकारें बना ली। जब कोई निचली अदालत या सरकारी अधिकारी बिना अधिकार के कोई कार्य करता है तो न्यायालय कौन सी रीट जारी करेगा? आंसर है ऑप्शन बी, उत्प्रेषण रीट। जब कोई निचली अदालत या सरकारी अधिकारी बिना अधिकार के कोई कार्य करता है तो न्यायालय उसके समक्ष विचाराधीन मामले को उससे लेकर उत्प्रेषण द्वारा उसे ऊपर की अदालत या अधिकार को हस्तांतरित कर देता है। नियुक्तियों या पदों में आरक्षण का प्रावधान निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? आंसर है ऑप्शन बी, अनुच्छेद सोलह का चार में। जीव का कोई एक ऐसा गुण जैसे कि अकारिकीय, कार्यकीय या व्यवहारिक, जो उसे अपने आवास में जीवित बने रहने और जनन करने के योग्य बनाता है, कहलाता है। आंसर है ऑप्शन ए, अनुकूलन। लाइकेन जो पारिस्थितिक अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम है, वास्तव में यह सहजीवी सहचर्य है। आंसर है ऑप्शन बी, शैवाल और कवक। गोल्डन चावल एक प्रचुरतम स्रोत है। आंसर है ऑप्शन ए, विटामिन ए का। पुष्पों के परागकणों को संरक्षित करने के लिए उपयोग किया जाता है।
आंसर है ऑप्शन बी, द्रव नाइट्रोजन का। बहुत से पुष्पों के परागकणों को द्रव नाइट्रोजन में कई वर्षों तक भंडारित किया जाता है। इस प्रकार से भंडारित पराग का प्रयोग बीज भंडार की भांति पराग भंडारों के रूप में फसल प्रजनन कार्यक्रम में किया जाता है। जब एक ही पादप में नर तथा मादा दोनों जनन संरचनाएं पाई जाती है तो इन्हें कहते हैं। आंसर है ऑप्शन बी, द्विलिंगी। परम भागवत की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? आंसर है ऑप्शन सी, समुद्रगुप्त। डीएनए के दो स्ट्रैंड बंधे होते हैं। आंसर है ऑप्शन ए, हाइड्रोजन बॉन्डों द्वारा। डीएनए मूल रूप से एक अनुवांशिक पदार्थ है जो लक्षणों या गुण को माता-पिता से संतानों में पहुंचाने का कार्य करता है। प्रत्येक डीएनए स्ट्रैंड आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा संबद्ध होते हैं। किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है। आंसर है ऑप्शन डी, एक, दो और तीन, यानी कि चालक की लंबाई पर, चालक की अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर और चालक के पदार्थ की प्रकृति पर, इन तीनों पर ही डिपेंड करता है। ओम के नियम के अनुसार किसी चालक का प्रतिरोध चालक की लंबाई, उनके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल तथा उसके पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करती है। हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच के रूप में किसे चयनित किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, अमोल मजुमदार को। मुख्य मुंबई के पूर्व कप्तान और घरेलू क्रिकेट के विशेषज्ञ अमोल मजुमदार को हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच के रूप में चयनित किया गया है। अराट्टू त्योहार ये किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? आंसर है ऑप्शन ए, केरल। अभ्यास हरिमाऊ शक्ति 2023 का आयोजन किस किन देशों के सेनाओं के बीच किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, भारत और मलेशिया के। हाल ही में भारतीय और मलेशियाई सेना के बीच संयुक्त द्विपक्षीय प्रशिक्षण अभ्यास एक्सरसाइज हरिमाऊ शक्ति 2023 आधिकारिक तौर पर भारत के उमरोई छावनी में शुरू हुआ। किस राज्य ने मिशन महिला सारथी का उद्घाटन किया? आंसर है ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश ने। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हाल ही में अयोध्या में मिशन महिला सारथी का उद्घाटन किया। योजना के तहत राज्य परिवहन निगम की इक्यावन बसों का संचालन महिला ड्राइवरों और कंडक्टरों द्वारा किया जाएगा। पेंट ब्रश स्विफ्ट ये किस दुर्लभ प्रजाति का नाम है?
आंसर है ऑप्शन सी, तितली का। पश्चिमी हिमालय में एक दुर्लभ प्रजाति पेंट ब्रश स्विफ्ट बटरफ्लाई की पहचान पहली बार हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले से ली गई है। हिमाचल प्रदेश लगभग 430 तितली प्रजातियों का घर है, जो भारत में पाई जाने वाली कुल तितली प्रजातियों का लगभग 25 प्रतिशत है। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान गोवा में स्थित है? आंसर है ऑप्शन डी, भगवान महावीर उद्यान। 21 अक्टूबर 2023 को अमेरिका के प्रतिष्ठित हार्वर्ड लॉ स्कूल ने अपने सर्वोच्च सम्मान अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से किसे सम्मानित किया? आंसर है ऑप्शन सी, मुख्यमंत्री सॉरी मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ को। चाहमान या चौहान वंश के संस्थापक कौन थे? आंसर है ऑप्शन सी, वासुदेव। सल्तनत काल में मंत्रिपरिषद को कहा जाता था। आंसर है ऑप्शन डी, मजलिस ए खलवात। रीगा निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है? आंसर है ऑप्शन ए, लाटविया की। किस संविधान संशोधन ने शिक्षा का अधिकार प्रदान करने वाला एक नया अनुच्छेद 21 का क संविधान में जोड़ा है? आंसर है ऑप्शन ए, छियासीवां संविधान संशोधन। इस संशोधन द्वारा देश के 6 से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चों वर्ष आयु तक के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता देने संबंधी प्रावधान किया गया है। इसे अनुच्छेद 21 का क के अंतर्गत संविधान में जोड़ा गया। इस संविधान द्वारा संविधान के अनुच्छेद 45 तथा अनुच्छेद इक्यावन का क में संशोधन किए जाने का प्रावधान है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? आंसर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 324 में। किसकी प्रशासनीय प्रणाली की अद्वितीय विशेषता ग्राम स्वायत्तता का विकास था? आंसर है ऑप्शन बी, चोल की। मुगलकालीन ग्रंथ मासिर ए आलमगीरी किसकी रचना है? आंसर है ऑप्शन ए, साकी मुस्तैद खां की। किसने अठारह में मुस्लिमों में वैज्ञानिक स्वभाव बदलने और भारतीयों को अपनी भाषा में पश्चिमी ज्ञान उपलब्ध कराने के लिए वैज्ञानिक समाज की स्थापना की थी?
आंसर है इसका option C, sir Syed Ahmad Khan ने। सर सैयद अहमद खान ने अठारह में मुस्लिमों में वैज्ञानिक स्वभाव बनाने और भारतीयों को अपनी भाषा में पश्चिमी ज्ञान उपलब्ध कराने के लिए वैज्ञानिक समाज या साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की थी। भारत के संविधान के अनुच्छेद बिरासी के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन किस वर्ष के जनगणना के आधार पर है? आंसर है ऑप्शन बी, वर्ष 1971 के आधार पर। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। परमाणु त्रिज्या को किसमें मापा जाता है? आंसर है ऑप्शन सी, नैनोमीटर में। प्लूटोनियम न्यूक्लाइड के नाभिकों में न्यूट्रॉनों की संख्या होती है। आंसर है ऑप्शन बी 148। सल्फर हेक्साफ्लोराइड अणु का आकार कौन सा है? आंसर है ऑप्शन सी, अष्टफलकीय यानी कि ऑक्टाहेड्रल। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध में कौन सी संधि हुई थी? आंसर है ऑप्शन बी, देवगांव की संधि। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 5 ईस्वी में हुआ था। इसमें भोसले ने अंग्रेजों को चुनौती दी। इसके परिणाम स्वरूप 7 सितंबर 1803 ईस्वी को देवगांव की संधि हुई थी। निम्नलिखित में से किस वायसराय ने शिक्षा संबंधी सुधार वुड डिस्पैच को लागू किया था? आंसर है ऑप्शन ए, लॉर्ड डलहौजी ने। शिक्षा संबंधित सुधार में लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ चौवन के बोर्ड ऑफ डिस्पैच को लागू किया था। 1899 ईस्वी में निम्नलिखित में से किस वायसराय ने भारतीय टंकन और पत्र मुद्रा अधिनियम कराकर अंग्रेजी स्वर्ण मुद्रा को भारत की कानूनी मुद्रा घोषित कर दिया? आंसर है ऑप्शन सी, लॉर्ड कर्जन ने। 22 अक्टूबर 2023 को किसे बिहार केसरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से सभी को, शारदा सिन्हा, खान सर तथा डॉक्टर शांति राय। 22 अक्टूबर 2023 को बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री एवं स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह की जयंती पर 17 दिग्गजों को बिहार केसरी सम्मान से नवाजा गया। चीन में आयोजित एशियन पैरा गेम्स 2023 में गोल्ड मेडल जीतने वाली खिलाड़ी अवनी लेखरा का संबंध किस खेल से है? आंसर है ऑप्शन ए, शूटिंग से। विश्व पोलियो दिवस प्रत्येक वर्ष किस तिथि को मनाया जाता है?
आंसर है ऑप्शन डी 24 अक्टूबर को। जमरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य की परियोजना है? आंसर है ऑप्शन डी उत्तराखंड की। भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? आंसर है ऑप्शन डी उष्णकटिबंधीय वन। नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक सीएजी कैग वर्तमान में कौन है? आंसर है ऑप्शन ए श्री गिरीश चंद्र मुर्मू। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2023 किस थीम के साथ मनाया गया? आंसर है ऑप्शन ए वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग के नाम से। भारत का शीर्ष एथेनॉल उत्पादक राज्य कौन सा है? आंसर है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। दानेदार जस्ते पर जब तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया होती है तो कौन सी गैस का निर्माण होता है? आंसर है ऑप्शन डी हाइड्रोजन गैस। जस्ते पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से हाइड्रोजन गैस तथा जिंक सल्फेट प्राप्त होता है। ये हुआ आपका दानेदार जस्ता। जस्ता पर जब तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया कराते हैं तो आपको प्राप्त होता है ZnSO4 और H2। तो ये थे 50 क्वेश्चन का एमसीक्यू सेट। आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो हमेशा की तरह लाइक जरूर करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।